नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप कटारिया और स्वागत है आपका आप ही के चैनल पर। stock market से पैसा कमाना किसने नहीं सुना और किसका मन नहीं करता है, पर ये हम सब जानते हैं कि stock market सबको पैसा नहीं देती है। किसी से पैसा छीन लेती है और किसी को लखपति से करोड़पति और करोड़पति से अरबपति बना देती है। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि हर इंडिविजुअल के लिए stock market सूटेबल नहीं होती है। अब ये कैसे जानेंगे कि stock market मेरे लिए, आपके लिए, इनके लिए, उनके लिए सूटेबल है या नहीं है? इसके बहुत सारे तरीके हैं, पर उनमें से एक तरीका है numerology की मदद लेना। जी हाँ, numerology की मदद लेना। तो इस वीडियो में हम जानेंगे एक नहीं तीन तीन चीजें। सबसे पहला कि वह कौन से नंबर हैं जो मेरी डेट ऑफ बर्थ में या मेरे लोशु ग्रिड में मौजूद होने चाहिए, जिनकी मदद से मैं stock market में बहुत ऊपर जा सकता हूं। और अगर मैं stock market में अपना पैसा नहीं लगाता तो क्या मैं stock market में business analyst, technical analyst, fundamental analyst या एडवाइजर बन सकता हूं? और तीसरा टॉपिक जो हम इस वीडियो में लेने जा रहे हैं कि मान लीजिए stock market मेरे लिए बहुत सूटेबल है या मॉडरेटली सूटेबल है, तो मेरे जो लकी नंबर्स हैं उनके अकॉर्डिंगली मुझे किस इंडस्ट्री या इंडस्ट्रीज में मुझे इन्वेस्ट करने से थोड़ा बेहतर फायदा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पर यहां पर मैं आपको एक बार फिर से याद करा दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी अभी सब्सक्राइब करें और हाँ, इस वीडियो को जरूर लाइक करें और शेयर करें। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले कि stock market में सक्सेस पाने के लिए कौन से नंबर्स का होना जरूरी है। जैसे कि मैं हमेशा से कहता चला आया हूं, नंबर 5 और नंबर 6 ये ऐसे दो अंक हैं जो लगभग हर क्षेत्र में एक व्यक्ति को सफलता दे सकते हैं। मैं सफलता की जब बात करता हूं तो मैं बात कर रहा हूं मटेरियलिस्टिक बेनिफिट की, मटेरियलिस्टिक सक्सेस की। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि 5 और 6 से अगर कोई आध्यात्म की तरफ आगे बढ़ना चाहता है तो उसको फायदा होगा, नहीं। मैं आम जो रिक्वायरमेंट है उसको सामने रखते हुए बात कर रहा हूं। तो अगर आपके पास 5 और 6 दोनों अंक मौजूद हैं, इसको कैसे देखना है? इसको देखने का तरीका बहुत आसान है। आप अपनी डेट ऑफ बर्थ लीजिए। मान लीजिए आपकी डेट ऑफ बर्थ है 5 नवंबर 1965, 5 नवंबर।
1965। तो इसमें आप देखेंगे कि 5 भी मौजूद है और 6 भी मौजूद है। और अगर हम psychic नंबर और ड्राइवर नंबर निकालेंगे तो इसमें जो psychic नंबर होगा वो होगा 5 और जो डेस्टिनी नंबर होगा 1। तो ये 5 और 1 का कॉम्बिनेशन ये इस व्यक्ति के लिए, मैंने एक रैंडम डेट ऑफ बर्थ बोली है, उनके लिए stock market में जाना ठीक रहेगा। पर इसका ये मतलब नहीं है कि लाखों करोड़ रुपए कल से आने शुरू हो जाएंगे, उसके लिए कुछ और कंडीशंस अप्लाई भी होगा। तो अब देखते हैं कि वो कौन से ड्राइवर और कंडक्टर, यानी कि मूलांक और भाग्यांक, यानी कि psychic नंबर या डेस्टिनी नंबर, वो कौन से कॉम्बिनेशंस हैं जो आपको stock market में जाने के लिए ओके कर रहे हैं। और इसी तरह से हम जानेंगे कि वे कौन से नंबर हैं जो stock market में जाने की सलाह नहीं देते हैं। तो पहले वो नंबर जो फेवरेबल हो सकते हैं और उन नंबर्स का कॉम्बिनेशन हो सकता है 1 5 1 6 5 6 6 5 6 1 1 1 3 5 5 3 वगैरह वगैरह। इसी तरह से जो नंबर्स आपको बहुत सख्ती से कह रहे हैं कि नहीं stock market में नहीं जाना है, वो है 36 का आंकड़ा, यानी कि 36 63 और इसके अलावा 1 7 4 4 4 8 8 4 8 8 इत्यादि। अगर आपका भाग्यांक और मूलांक का कॉम्बिनेशन ऐसा है जो आपको stock market में जाने के लिए मना करता है, तो इन नंबर्स का कहना मानना ही आपके फायदे में होगा। पर इसमें एक छोटी सी एक्सेप्शन निकाली जा सकती है। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में या भाग्यांक में या मूलांक में 7 मौजूद है, 8 मौजूद है या 4 मौजूद है, या इनका कॉम्बिनेशन दूसरे नंबर्स के साथ है, जैसे 1 4 है, 4 1 है, 1 8 है, तो आप बहुत अच्छी रिसर्च कर सकते हैं। आप टेक्निकल एनालिस्ट बन सकते हैं, आप फंडामेंटल्स एनालिस्ट बन सकते हैं, या आप ओवरऑल एडवाइस कर सकते हैं, उसमें भी अगर 2 अगर साथ में शामिल है तो आप स्वयं अपना पैसा ना लगाएं तो अच्छा है। पर हाँ, आप अगर जेन्युइन तरीके से रिसर्च करके क्लाइंट्स को बताएंगे तो I am sure उनको आपकी एनालिसिस का फायदा होगा। आइए अब हम अगला पॉइंट लेते हैं। मान लीजिए stock market आपके लिए उचित है, आपने डिसीजन लिया हुआ है, या उचित है या नहीं है, फिर भी आपने डिसीजन ले लिया कि भाई मैं तो जाऊंगा ही जाऊंगा। तो आप ये देखें कि आपका लकी नंबर कौन सा है, आपका डोमिनेंट नंबर कौन सा है। तो आप अगर उस हिसाब से उस इंडस्ट्री में इन्वेस्ट करते हैं तो शायद आपको थोड़ा बेहतर फायदा हो सकता है। आइए मैं 1 से लेकर 9 तक वो नंबर्स लेता हूं और आप नोट करें कि कौन से नंबर्स आपके लिए ज़्यादा भाग्यशाली हैं, ताकि आप उन्हीं नंबर से जुड़ी हुई इंडस्ट्रीज में पैसा लगाएं। तो सबसे पहला नंबर है 1। अब मैं यहाँ पर कहना चाहूंगा कि एक आपका ड्राइवर भी हो सकता है, एक आपका कंडक्टर भी हो सकता है, या एक ओवरऑल आपके लिए लकी हो सकता है। तो अगर एक है तो इसका मतलब है कि आप मेडिसिन के क्षेत्र में, गवर्नमेंट कंपनीज में, पब्लिक सेक्टर कंपनीज में या PPE public private equity में या आप इलेक्ट्रिसिटी कंपनी में आप अगर निवेश करते हैं तो ये आपको बेहतर रिटर्न दे सकता है। अगर आपका नंबर 2 है तो जो लिक्विड्स हैं, दूध की कंपनियां हैं या दवाई की कंपनियां हैं या ट्रैवलिंग से रिलेटेड कंपनीज हैं या सलाह की कंपनी, जैसे आजकल बहुत सारी कंपनीज एडवाइजरी रोल ले चुकी हैं, उसमें अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। नंबर तीन नॉलेज का नंबर है, इसके स्वामी जुपिटर हैं। तो जो नॉलेज इंडस्ट्रीज है, केपीयूज है, उसमें आप अगर पैसा लगाते हैं, इसी तरह से खाने पीने की कंपनीज पर ध्यान रहे, वेजिटेरियन खाना होना चाहिए, रेस्टोरेंट्स हैं, फूड चेन्स हैं, उसमें अगर आप पैसा लगाते हैं तो ये आपको बेहतर रिटर्न्स दे सकता है। इसी तरह से नंबर चार थोड़ा शोर मचाता है, उथल पुथल करना पसंद करता है, कम्युनिकेशन करना पसंद करता है, out of the box thinking करता है। क्यों? क्योंकि इसके स्वामी है राहु। तो अगर आप मीडिया इंडस्ट्री को फेवरेबली देखते हैं, इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज को देखते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स को देखते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को देखते हैं, ट्रांसपोर्टेशन को देखते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट को देखते हैं या फिर फॉरेन कंपनीज को देखते हैं, तो शायद आपको ज्यादा फायदा होगा। नंबर पांच का स्वामी है बुध यानी कि मरकरी। तो कम्युनिकेशन इंडस्ट्री आपको फायदा दे सकती है, एज ए स्टॉक ब्रोकर आपको फायदा मिल सकता है। वो कंपनियां जो बाइंग एंड सेलिंग करती हैं, ट्रेडिंग करती हैं या ट्रांसपोर्टेशन करती हैं, यानी कि लॉजिस्टिक्स में है, वो कंपनी में अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो आपको बाकी इंडस्ट्रीज के मुकाबले में थोड़ा बेहतर फायदा हो सकता है। नंबर 6 हम सब जानते हैं कि इसका स्वामी है शुक्र यानी कि वीनस, जो रिप्रेजेंट करता है ऐश्वर्य, जो रिप्रेजेंट करता है लग्जरी, जो रिप्रेजेंट करता है पेरेंटहुड। तो जो कंपनीज जो बच्चों के लिए सामान बनाती हैं, वो कंपनीज जो कि लग्जरी जैसे कि यॉट्स है या बहुत महंगी महंगी गाड़ियां हैं या एयरप्लेन्स हैं, अगर इनमें आप इन्वेस्ट करते हैं, फिर इसी तरह से ट्रैवलिंग भी आपको फ़ायदा दे सकती है। इनमें अगर आप इन्वेस्ट करते हैं, लग्जरी लाइफस्टाइल होटल्स, इनमें अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ज़रूर बेहतर फ़ायदा होगा। नंबर 7, यहाँ पर मैं कहूँगा कि थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है बताना, पर फिर भी ऐसी कंपनी जो कि रिसर्च ओरिएंटेड है, डेटा एनालिटिक्स में है, डेटा माइनिंग में है या एक्सप्लोरेशन में है, उसमें आपको, पर चॉइस लिमिटेड है, इसलिए मैं कहूँगा कि इन्हीं इंडस्ट्रीज में जरा देखभाल करके जाइएगा। नंबर 8 शनि का है, यानी कि कंस्ट्रक्शन है, लेदर है। तो construction industry, leather industry, manufacturing industry, इसमें आपको फायदा होगा। नंबर 9 भी कंस्ट्रक्शन कहीं ना कहीं दिखाती है। नंबर 9 भी शार्प इंस्ट्रूमेंट्स दिखाती है, जैसे कि सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स है। वैसे तो मैं नहीं समझता कि भारत में कोई आर्म्स की कंपनी है, पर अगर मान लीजिए आर्म्स की कंपनी होती या आर्म्स से रिलेटेड कंपनी होती, उसमें आपको फायदा होता। सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स मैंने बोल ही दिया, हॉस्पिटल्स हैं, मेडिसिन्स हैं, या हॉस्पिटल एजुकेशन से रिलेटेड कोई कंपनीज हैं, उसमें आपको फायदा होगा। मैं अब अगले पॉइंट पर आता हूं कि stock market एक बच्चों का खेल नहीं है। चाहे numerology कहे, चाहे एस्ट्रोलॉजी कहे, चाहे टेरो कहे, चाहे आपका मन कहे, इसमें अगर आपको उतरना है तो खूब अच्छी तरह से ट्रेनिंग लेकर, नॉलेज लेकर और हर रोज एनालिसिस करके ही अपना मेहनत से कमाया हुआ पैसा लगाइएगा, वो भी पूरी तरह से आंखें खोल के, आंख नाक कान खोल के। तो I wish you all the very best.